Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है वरदान गर्ग और कंटिन्यू करते हैं अपनी स्टडी को ऑफ Computer Science. गाइस ये Video बहुत स्पेशल होने वाले है। रीजन क्या? बिकॉज इस Video में हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट योर masterplan. किस चीज का? भाई Term 2 Exam का। Term 2 आ रहा है, तैयारी करनी है, पर दिमाग में कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए यार, किस तरीके से तैयारी करने वाले हैं हम लोग, कि यार हमें Term 2 की तैयारी तो करनी है, पर क्या-क्या चैप्टर्स कवर करने वाले हैं, किस तरीके से करने वाले हैं, वो मैंने आपके लिए प्लान बना दिया है। आपको टेंशन इस बात की नहीं लेनी है कि किस तरीके से प्लानिंग होने वाली है। आपको टेंशन ये होनी चाहिए या आपको पता होना चाहिए कि क्या है वो प्लान। मैंने आप लोगों के लिए पूरा प्लान तैयार कर रखा है, क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है वो मैंने तैयार कर रखी है, कितने मार्क्स के हैं सारे टॉपिक ये बता रखे हैं आपको, किस चीज को हम पहले पढ़ने वाले हैं वो बता रखा है। आपको ये Video देखना है, चीजें समझनी है और फिर कुछ नहीं करना है, बस जो मैंने आपके लिए वीडियोस बना रखा है उसको देखते चलना है, चीजें कंसेप्ट क्लियर करते चलनी है अपनी, जो चीजें मैं आपको कराना, करा रहा हूं वो बस करते चलनी है, आपके पेपर की 100% तैयारी हो जाएगी। तो इस Video में यार हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट योर masterplan. तो किस तरीके से हम अपने Term 2 की तैयारी करने वाले हैं वो हम डिस्कस करेंगे इस Video में। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं, क्या क्या है देखते हैं। तो सबसे पहले तो यार उठा लेते हैं कि हमारे सिलेबस में है क्या क्या और कितने कितने नंबर का आने वाले Term 2 में। तो ये टर्म वाइज सिलेबस है। टर्म 1 खत्म हो गया है ना। टर्म 1 में सिर्फ एक ही यूनिट आई थी, कंप्यूटेशन थिंकिंग एंड प्रोग्रामिंग 2। जो मोस्ट पार्ट था वो था आपके 11th के कंसेप्ट्स का, रिवीजन का। Term 2 की अगर मैं बात करूं तो यार Term 2 में भाई फिलहाल आ रहे हैं तीनों चैप्टर्स, तीनों चैप्टर्स, तीनों यूनिट्स, डेटाबेस मैनेजमेंट भी, कंप्यूटर नेटवर्क्स भी और कंप्यूटेशनल थिंकिंग एंड प्रोग्रामिंग 2 भी, तीनों ही कंसेप्ट्स आ रहे हैं। तो तीनों कंसेप्ट्स पढ़ने हैं भाई, ठीक है। अब कितने कितने नंबर के हैं वो समझ के समझदारी से पढ़ना है, ये नहीं कि पहला चैप्टर उठाया और वहां से शुरू हो गए, ऐसा नहीं करना है। हमें मार्क्स वाइज देखना है, मतलब कंसेप्ट्स तो लेने ही है, साथ में मार्क्स पे भी फोकस करना है, बिकॉज Term 2 की तैयारी कर रहे हैं ना हम। तो Term 2 की तैयारी कर रहे हैं मतलब नंबर पे फोकस कर रहे हैं। कंसेप्ट तो मैं दूंगा ही, उसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है। कंसेप्ट तो मैं आपको क्लियर करूंगा ही, सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे, उसकी टेंशन नहीं लेनी है। साथ में आपको फोकस एक्चुअली थोड़े नंबर्स पे भी करना कि नंबर किस तरीके से आने वाले डिस्ट्रीब्यूटेड है, ताकि आप उन्हीं टॉपिक्स पे फोकस होकर पढ़ सको और उनको कवर कर सको, ठीक है। तो अगर आप टॉपिक्स देख सकते हो, नंबर देख पा रहे हो, तो यार सबसे ज्यादा है 20, फिर है 10, फिर है 5। This comprises of your 35 marks, ठीक है। मतलब ये कंबाइन करके आपके 35 मार्क्स बना देंगे, बट 20, 10 और 5 है ना इंडिविजुअली। अब ये 20, 10 और 5 कैसे स्कोर करना है वो समझिए, ठीक है। तो यार अब अगर मैं आपको कहूं तो आप कहोगे यार सर पहले हमें कंप्यूटेशनल थिंकिंग प्रोग्रामिंग 2 में जो टॉपिक्स बच रहे हैं ना वो पढ़ने चाहिए। रीजन क्या कि यार सर हमने पहले भी टॉपिक्स पढ़ रखे हैं, इसके कंसेप्ट्स वो दिमाग में अभी है, फ्रेश है, इसको पढ़ेंगे तो टॉपिक्स क्लियर हो जाएंगे। बट आई से नो यार, हमें ये नहीं पढ़ना चाहिए पहले। रीजन क्या? क्योंकि ये सिर्फ 5 मार्क्स कैरी कर रहा है और इसके बहुत छोटा सा टॉपिक है और ये पुराने पे डिपेंडेंट है। पाइथन का कंसेप्ट का यूज आएगा पर ये इंडिविजुअल मतलब पूरी तरीके से उस पर डिपेंडेंट नहीं है, नए टॉपिक है ये, ठीक है। ये नया टॉपिक है, इसमें जरूरत पड़ेगी हमें पाइथन की, पाइथन में ही कोड करेंगे अपन इसको, पर टॉपिक नया है।
ठीक है, तो यार इस पे फोकस करना पहला इज नॉट करेक्ट। आपको पहले फोकस करना है जो मैक्सिमम मार्क्स कैरी कर रहा है, दैट इज डेटाबेस मैनेजमेंट, क्योंकि जितना ये इंपॉर्टेंट है उतना ये भी इंपॉर्टेंट है और इसमें भी आपको एक्चुअली पाइथन के कंसेप्ट की जरूरत पड़ेगी। रीजन क्या? क्योंकि यार यहाँ डेटाबेस मैनेजमेंट एक बहुत नया टॉपिक है। इसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपने क्लास इलेवेंथ में देखा होगा या पहले क्लास में आपने इसके बारे में ब्रीफ पढ़ रखा होगा, पर इसमें डिटेल डिस्कशन अभी हम करेंगे डेटाबेस मैनेजमेंट में। इस यूनिट में बहुत डिटेल में इस पर डिस्कशन करने वाले हैं और इसमें लास्ट में एक टॉपिक ऐसा भी है कि कैसे आप इस डेटाबेस मैनेजमेंट को कनेक्ट कर सकते हो अपने किसके साथ, पाइथन के साथ। तो वो कनेक्टिविटी भी हमें इसमें डिस्कस करनी है यूनिट थ्री में, दैट इज डेटाबेस मैनेजमेंट। मतलब इसमें भी हमें पाइथन के कंसेप्ट्स चाहिए, नंबर भी ज्यादा मिल रहे हैं, तो यार बेटर है कि सबसे पहले हम ये करें। तो this is our first priority कि सबसे पहले हम ये डेटाबेस मैनेजमेंट वाला चैप्टर खत्म करेंगे। इसके बाद हम चलेंगे आपके कंप्यूटर नेटवर्क्स में, जो आपका सेकंड चैप्टर है जो टेन मार्क्स का कर रहा है। ये बहुत अलग चैप्टर, मतलब इंडिविजुअल चैप्टर है, तो ये अलग चैप्टर है, ये हम पहले कवर कर लेंगे फटाफट। उसके बाद हम लास्ट में उठाएंगे थ्री, ठीक है, जो आपका कंप्यूटेशनल थिंकिंग प्रोग्रामिंग टू है, ठीक है, जिसमें आपका जो रिमेनिंग कंसेप्ट है वो कवर हो जाएंगे, ठीक है, और थोड़ा बहुत पाइथन रिवाइज भी हो जाएगा। रीजन क्यों रिवाइज करना जरूरी क्यों है? क्योंकि इसके बाद आप सीधे जाओगे आगे किसी ग्रेजुएशन करने, वहां पे अगर आप कंप्यूटर ऑप्ट करते हो तो you should have a clear concept of Python in your mind, मतलब वो रिवाइज्ड रहने चाहिए, तो वो हम यहाँ पे कर लेंगे। तो फ्यूचर रेडी भी हो गया, फ्यूचर प्रूफ भी हो गया, ठीक है, साथ में आपके कंसेप्ट भी कवर हो गए, आपने मार्क्स वाइज भी कवर करते चले गए टॉपिक्स को। तो समझ में आया किस तरीके से चलने वाले हैं। सबसे पहले हम कवर करने वाले हैं डेटाबेस मैनेजमेंट, फिर कंप्यूटर नेटवर्क्स और फिर कंप्यूटेशनल थिंकिंग एंड प्रोग्रामिंग टू वाले टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। तो इस तरीके से यार आपका कुछ यूनिट जाने वाला है, ठीक है, क्लियर है चीज बात? ओके वेरी गुड। तो हमें करना सबसे पहले database management, that is carrying your twenty marks. अब कैसे करने वाले हैं इस चैप्टर को, इस यूनिट को, डेटाबेस मैनेजमेंट को, वो देखते हैं। तो डेटाबेस मैनेजमेंट जो आपका यूनिट थ्री है उसमें कुछ ये सारे टॉपिक्स हैं। अगर मैं मोटा मोटा बताऊं तो आपका डेटाबेस कंसेप्ट है, रिलेशनल डेटा मॉडल है, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज है, फिर एग्रीगेट फंक्शंस है, फिर interface of Python with an SQL database है। ये मोटे मोटे कुछ कंसेप्ट्स हैं इसके अंदर टॉपिक्स है। इसमें और भी बहुत से टॉपिक्स हैं, इनमें इसी के अंदर टॉपिक्स हैं बहुत सारे। अब इन टॉपिक्स को कैसे कवर करने वाले हैं with what, with your NCERT, वो समझ लेते हैं चलिए, ठीक है। तो अगर मैं इन टॉपिक्स की बात करूं तो एनसीईआरटी में तीन चैप्टर्स हैं डेटाबेस मैनेजमेंट से रिलेटेड। डेटाबेस मैनेजमेंट से रिलेटेड एनसीईआरटी के टॉपिक्स ये तीन हैं। पहला है अंडरस्टैंडिंग डेटा सेवेंथ, फिर एट्थ है डेटाबेस कंसेप्ट्स और फिर नाइन्थ है SQL which is structured query language. अब किस चैप्टर को पढ़ के कौन से टॉपिक्स कवर कर सकते हैं जरा वो भी समझ लेते हैं यार। तो अगर आपको ये टॉपिक समझ रहे हैं database concepts, that is introduction to database concepts and its need, तो ये डेटाबेस का या फिर डेटा का जो इंट्रोडक्शन है वो आपको मिल जाएगा फर्स्ट चैप्टर में, ठीक है। मतलब सेवेंथ चैप्टर की अगर मैं बात करूं अंडरस्टैंडिंग डेटा में, चैप्टर सेवन अंडरस्टैंडिंग डेटा अगर आप पढ़ लोगे तो आपको एक क्लियर आइडिया पड़ जाएगा किसका, इन टॉपिक्स का, जो डेटाबेस कंसेप्ट से रिलेटेड, मतलब बेसिक इंट्रोडक्शन हम यहाँ पे आ, देखने वाले हैं, एक फाउंडेशनल कंसेप्ट देखने वाले हैं अबाउट डेटाबेस या डेटा मैं कह सकता हूँ डेटा। फिर हम समझेंगे कि यार फाइल जो हम सिस्टम यूज करते हैं उसकी क्या प्रॉब्लम है और क्यों हम डेटाबेस पे जा रहे हैं। तो डेटाबेस के बेसिक कंसेप्ट आपको यहाँ कवर हो जाएंगे।
इसके बाद अगर सेकंड पार्ट पे चले which is relational data model, तो हम क्यों डेटाबेस से डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम मतलब रिलेशनल मॉडल पे चल रहे हैं, आरडीबीएमएस पे चल रहे हैं, वो हमें यहाँ पे समझ में आएगा और साथ में समझ में आएगा कि यार उसके टर्म्स क्या क्या है उसको यूज करने के लिए। तो relation, attribute, tuple, domain, degree, cardinality, keys सारे टाइप की, कैंडिडेट, प्राइमरी, ऑल्टरनेट, फॉरेन, ये सब आपको कवर करने के लिए चाहिए क्या, eighth chapter that is database के कंसेप्ट्स। तो डेटाबेस के कंसेप्ट्स में ये सारे डेटाबेस के कंसेप्ट्स आ जाएंगे, मतलब रिलेशनल डेटा मॉडल पूरा कवर हो जाएगा। ऑल्दो इन चैप्टर्स में अदर देन दीज टॉपिक्स और भी टॉपिक्स हैं, तो वो भी उसके इन इन टॉपिक्स के चारों तरफ जो भी है सराउंडिंग्स वो भी आपकी क्लियर हो जाएंगी। इसके बाद अगर हम चलें तो इसके बाद आ जाता है आपके पास ये स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, ठीक है, या फिर दूसरा टॉपिक भी उठाऊं एग्रीगेट फंक्शंस वाला पार्ट, ठीक है। तो ये सब जो पार्ट है, ये सब पार्ट कवर करने के लिए आपको सीक्वल की एक इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए, which is chapter 9 structured query language. अब देखो यार, मैक्सिमम टॉपिक्स इस चैप्टर के 20 मार्क्स मैक्सिमम डेटाबेस मैनेजमेंट से आने वाले हैं, 20 मार्क्स डेटाबेस मैनेजमेंट से आने वाले हैं। उसमें भी जो मेन टॉपिक है, जो मेन टॉपिक्स है, सबसे ज्यादा टॉपिक्स हैं एसक्यूएल और एग्रीगेट फंक्शंस का, वो आपका रहा है चैप्टर 9। तो यार ये ध्यान रख लेना कि चैप्टर 9 बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जब हम सीक्वल पढ़ना शुरू करेंगे, कुछ लोग इसको एसक्यूएल बोलते हैं, कुछ लोग सीक्वल बोलते हैं, आपको बताऊंगा क्यों बोलते हैं, ठीक है, इसकी हिस्ट्री भी समझाऊंगा। तो यार ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मतलब चैप्टर होने वाला है, तो इसको तो मिस मत कर देना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और ये जैसी पढ़ लोगे आप तो ये पढ़ के आपका क्या हो जाएगा, आपका ये डेटाबेस मैनेजमेंट का कंसेप्ट कवर हो जाएंगे, ऑल्दो यहां तक हो जाएंगे। ऑल्दो एक अभी चीज बच गई, ऑल्दो आप कहोगे कि यार तीनों चैप्टर्स हो चुके हैं कंप्लीट, फिर भी हमारा एक टॉपिक बच तो गया है अभी भी, ठीक है, which is this one, interface of Python with an SQL database, जो अभी आपके एनसीईआरटी सिलेबस में नहीं है। तो ये एक तरीके से समझ लो एडिशनल टॉपिक है, तो एनसीईआरटी से अलग मैं इसको आपको समझाऊंगा बिकॉज आपके सिलेबस में है, आ रहा है पेपर में। सो एडिशनल टॉपिक है टू बी डिस्कस्ड, ये हम डिस्कस करेंगे। एनसीईआरटी के किसी चैप्टर से लिंक नहीं है इसका, एडिशनल टॉपिक है तो हम इसको डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हम सीक्वल को कनेक्ट कर सकते हैं पाइथन के साथ। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है गाइस, क्योंकि at some point of time कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप यूज कर रहे हो, आप पाइथन यूज करो, सी, सी प्लस प्लस, जावा, कुछ भी करो, आपको कनेक्टिविटी डेटाबेस के साथ करनी पड़ती है, ठीक है। अब वो कैसे करनी होती है, क्योंकि पाइथन हम सीख रहे हैं तो पाइथन के साथ कैसे डेटाबेस की कनेक्टिविटी कर सकते हैं अपन, तो वो जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। आफ्टर दिस टॉपिक हमारा database management for term 2 तैयार हो जाएगा और 20 नंबर हमारे पक्के हो जाएंगे, 20 marks are confirmed for us, ठीक है। इसके बाद हम चलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, that is computer networks, targeting those next 10 marks, ठीक है। तो ये आ गया भाई कंप्यूटर नेटवर्क्स। इतने सारे टॉपिक्स आपको कंप्यूटर नेटवर्क्स में पढ़ने हैं, बट दे कैरी 10 मार्क्स। अब क्या क्या टॉपिक पढ़ने के लिए एनसीईआरटी, मतलब ये टॉपिक्स पढ़ने के लिए एनसीईआरटी के किस किस चैप्टर की जरूरत है, तो आपको इन दो चैप्टर्स की जरूरत है, दैट इज कंप्यूटर नेटवर्क्स और डेटा कम्युनिकेशन, ठीक है। अब इनको कैसे कवर करोगे, तो यार ये टॉपिक अगर आपको पढ़ने हैं, इवोल्यूशन ऑफ नेटवर्किंग, ये शफल्ड है ना, शफल्ड है, computer networking, networking device, network topologies, introduction to web services, तो इसके लिए आपको चाहिए यार ये first chapter, 10th chapter which is computer networks.
नेटवर्किंग का first chapter which is chapter 10 computer networks. और बचे हुए टॉपिक्स अगर आपको कवर करने हैं, that is communication terminologies, transmission media, network protocols, तो इसके लिए आपको चाहिए भाई ये चैप्टर विच इज कम्युनिकेशन, ठीक है। चैप्टर 11 डेटा कम्युनिकेशन आपको चाहिए ये टॉपिक्स कवर करने के लिए। ये अगर आपने दो चैप्टर्स कर लिए then you are done with your 10 marks, 10 marks आपको कवर हो गए। अब इक्वली है, इक्वली डिवाइडेड है, तो यार ये इक्वली कैरी करता है, मतलब दोनों ही चैप्टर 10th और 11th इक्वली इंपॉर्टेंट है because both of them carry equal five five marks you can say, ठीक है। तो इक्वल नंबर के क्वेश्चंस आएंगे उससे, तो दोनों ही चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो गए। समझ में आया? इक्वल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद आपका बचता है यार last part, that is computational thinking and programming 2, जिसमें सिर्फ एक चीज दे रखी है, एक डेटा स्ट्रक्चर आपको दे रखा है। ऑल्दो है दो डेटा स्ट्रक्चर, बट आपके अभी Term 2 के लिए सिलेबस रिडक्शन हुआ है ना, तो उसमें सिर्फ एक ही डेटा स्ट्रक्चर बच गया है, that is what, that is a stack. Stack के ऑपरेशंस क्या है, मेन ऑपरेशन, क्योंकि अब समझेंगे तो ऑपरेशन समझ में आ ही जाएंगे। स्टैक समझेंगे, ऑपरेशन समझेंगे और फिर उसका इंप्लीमेंटेशन समझेंगे यूजिंग लिस्ट। सो लिस्ट को यूज करके कैसे उसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं वो हम यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर में समझेंगे इस वाले पार्ट में। इसको करने के लिए आपको सिर्फ एक ही चैप्टर चाहिए, ठीक है, एनसीईआरटी का अपना, दैट इज चैप्टर 3 स्टैक। तो स्टैक चैप्टर 3 कर लोगे तो आपके वो जो टॉपिक्स हैं वो सारे कवर हो जाएंगे, कंप्लीट हो जाएंगे। समझ में आया? तो ये अगर आप चैप्टर्स ओवरऑल कवर कर लोगे, जो टॉपिक्स मैं करा रहा हूं, करा रहा हूं वो कर लोगे, तो आपके टॉपिक सारे कंप्लीट हो जाएंगे। ऑल्दो आपको कुछ चिंता तो करनी नहीं, सारा कंटेंट यहां आपको Magnet Brains पे अवेलेबल रहेगा, थियोरेटिकली ही नहीं प्रैक्टिकल भी रहेगा। तो आपको चिंता कुछ नहीं करनी, बस वीडियोस देखनी है, समझते चलना है, कोई भी डाउट्स है कमेंट्स में लिखते चलना है, वो डाउट्स क्लियर करते चलने हैं ताकि आपकी तैयारी पूरी रहे। बाकी आगे आपका ये तो हो गया, आपका सिलेबस हम निपटाएंगे, फिर लास्ट में आपका क्वेश्चंस, मतलब हम बहुत ज्यादा क्वेश्चंस लगाएंगे, ठीक है। तो अगर सब्जेक्टिव पेपर होता है अभी एटलीस्ट, मतलब अभी हमें क्लियर नहीं है कि क्या पेपर है रहने वाला है, तो सब्जेक्टिव रहेगा तो सब्जेक्टिव पे पूरा ध्यान देंगे, ऑब्जेक्टिव रहेगा तो ऑब्जेक्टिव पे पूरा ध्यान दिया जाएगा। एमसीक्यू से रहने वाले पेपर तो एमसीक्यू जो जो वैरायटी हो सकती है वो सब कराए जाएंगे, और अगर सपोज आपका कोई सब्जेक्टिव पेपर आता है तो सब्जेक्टिव पेपर की पूरी तैयारी कराई जाएगी। साथ में उससे पहले अभी हमने सिलेबस कंप्लीट कर लिया फेब तक, ठीक है, इसके बाद आपको वन शॉट रिवीजन की भी जरूरत पड़ेगी इन सब चैप्टर्स की, क्योंकि भूल जाएंगे ना, अब बहुत सारा टाइम है तब तक करेंगे, भूल जाएंगे चीजों को। तो इसके लिए आपको वन शॉट अवेल करा जाएगा आफ्टर कंप्लीटिंग ऑल दो सिलेबस। ये पूरा सिलेबस कंप्लीट करने के बाद फिर हम एक वन शॉट रिवीजन लेंगे सारे चैप्टर्स का, सारे टॉपिक्स का, ताकि हमें सब चीजें एक बार रिकैप कर लें, फिर क्वेश्चंस पे फोकस करेंगे ताकि सारी चीजें हो जाए। एक बात और ध्यान रखना, हर चैप्टर के बाद हम इसके एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी सॉल्व कर रहे होंगे, सच दैट अगर इनके सब्जेक्टिव पेपर होता है तो वो तैयारी हम करते चलें, ठीक है, साइमल्टेनियसली वो तैयारी हम करते चले, और तो उसमें जो और डिटेल में चीजें करनी होंगी वो हम लास्ट में देखेंगे, ठीक है। पर सब्जेक्टिव की तैयारी बिकॉज वो तो बहुत ज्यादा चांसेस है होने के, तो इसीलिए हम एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस करते चलेंगे, ठीक है। तो ये रहेगा यार पूरा कुछ masterplan आपके Term 2 सिलेबस के लिए। Term 2 कवर करना है तो हम इस तरीके से कुछ आपका Term 2 कवर करने वाले हैं।
ठीक है। आई होप ये चीज आपको समझ में आ गई होंगी। इस तरीके से कुछ आपका चलने वाला है, ठीक है। तो अगर आपको ये कंटेंट चाहिए तो यार हमारे साथ या तो यूट्यूब चैनल पे बने रहो या हमारी वेबसाइट विजिट कर लो magnet brains dot com. तो गूगल पे टाइप करो magnet brains dot com, जो पहली वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ लैंड कर जाओगे, हमारा होम पेज है, यहाँ पे क्लासेस लिस्टेड है। class 12 पे क्लिक करो, class 12 के सारे कंटेंट खुल जाएगा। Computer Science ढूंढो, वॉच नाउ पे क्लिक करो तो इसकी मेरी मतलब इस ये पूरी आपकी सारी वीडियोस की प्लेलिस्ट खुल जाएगी, पूरी प्लेलिस्ट। किसी भी उस पर क्लिक किया तो इसके सारे चैप्टर्स ओपन हो गए, किसी भी चैप्टर पे क्लिक किया वो चैप्टर प्ले हो गया, इसमें प्ले पॉज, आगे पीछे स्पीड कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल, सारे ऑप्शंस जो आप यूज कर सकते हो टू कंट्रोल योर वीडियो, ठीक है, जो यूट्यूब पे भी है। फिर यहाँ क्यों भाई, यहाँ आपके पास डिस्टर्बेंस नहीं है, एक जगह सारा कंटेंट है, स्टडी मटेरियल पूरा Magnet Brains का, पेड नहीं है, अच्छी बात यह है पेड नहीं है, तो एक्सप्लोर क्यों नहीं करते और फायदा उठाओ इस चीज का। और कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में लिख दो, ठीक है, उसको रिजॉल्व करने के लिए हम लोग हैं ही। और गाइस अगर आपको हमारी कंटेंट अच्छा लगता है, मेहनत अच्छी लगती है, प्लेलिस्ट अच्छी लगती है, ठीक है, कुछ नया सीखते हो, तो हमारे साथ यानी कि Magnet Brains के साथ जुड़े रहिए, बिकॉज हम तो हैं आपके साथ, ठीक है। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you very much.